दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. संसद के मौजूदा सत्र में विपक्ष ने सत्ता पक्ष के खिलाफ दो बड़े मुद्दे, मेरे हिसाब से दो बड़े मुद्दे उठाए हैं अभी तक। पहला महंगाई और दूसरा विपक्ष को खत्म करने के लिए ईडी का, प्रवर्तन निदेशालय का, अन्य जो शासकीय एजेंसियां हैं उनका राजनीतिक उपकरण के तौर पे इस्तेमाल। AajKiBaat में हम विपक्ष के उठाए हुए दूसरे मुद्दे की चर्चा करेंगे, क्योंकि महंगाई का मामला दोस्तों सिर्फ आरोप नहीं, वो एक ऐसी सच्चाई है जिसे हर कोई जानता है और हर कोई मानता है। यहां तक कि भारतीय जनता पार्टी के जो समर्थक हैं, जो सड़क पर, पार्क में, दुकान पर, बाजार में, जहां कहीं भी मिलते हैं, वो भी मानते हैं कि महंगाई बेहिसाब है। इसलिए उस मुद्दे को सर्वसम्मत ढंग से माना जाए कि वो एक जेन्युइन वास्तविक मुद्दा है जिसको विपक्ष ने उठाया है। उस पर सरकार ने क्या कहा है ये हम सब ने देखा सुना, तो हम उसको ना उठाकर आज हम ईडी और अन्य जो शासकीय एजेंसियां हैं उनके राजनीतिक इस्तेमाल के मुद्दे को लेकर, चूंकि आम लोगों में अभी भी कंफ्यूजन है, इसलिए उस पर बात करेंगे। दोस्तों, विपक्ष के इस दूसरे मुद्दे की पड़ताल और व्याख्या हम इसलिए करेंगे, ये जानने के लिए करेंगे कि क्या ये महज आरोप है या इसमें कुछ सच्चाई भी है। कहीं ऐसा तो नहीं कि विपक्ष के चूंकि नेता फंसाए जा रहे हैं या फंस रहे हैं, नोटों की गड्डियां भी दिखाई दे रही हैं, तो कहीं ये आरोप विपक्ष का जो है वो जेन्युइन है या एक यूं ही एक झूठ ढंग से, झूठे ढंग से कहा जा रहा है कि साहब हमें फंसाया जा रहा है, फंसाया जा रहा है। दोस्तों, सच यह है कि विपक्ष का जो मुख्य आरोप है कि ईडी, सीबीआई, आईटी आदि का ये सरकार सिर्फ और सिर्फ विपक्षी दलों के विरुद्ध राजनीतिक राजनीतिक इस्तेमाल कर रही है, ताकि एक तरफ उनके साहसी और निर्भीक नेताओं को जेलों में डाला जाए या जेल से डराकर पार्टी छोड़ने को बाध्य कर दिया जाए या अपनी पार्टी में मिला लिया जाए, यानी bjp में, और दूसरी तरफ उन पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाकर जनता में उन दलों की छवि, उन नेताओं की छवि खराब किया जा सके। यह विपक्ष आर्गुमेंट दे रहा है, इसकी व्याख्या इस रूप में कर रहा है कि क्यों विपक्ष के लोग ही इसमें फंसाए जा रहे हैं। इसके जवाब में दोस्तों सत्ता पक्ष कहता है, हम दोनों की बात कर रहे हैं इसीलिए कि एक आरोप लगा रहा है तो दूसरा क्या कह रहा है। सत्ता पक्ष कहता है कि विपक्षी नेता भी कभी सत्ता में थे, उस दौरान उन्होंने खूब भ्रष्टाचार किया। आज उसी भ्रष्टाचार का भाड़ा फूट रहा है तो सरकार पर ये लोग झूठे आरोप लगा रहे हैं। इसके जवाब में विपक्ष क्या कहता है? उसका कहता, उसका यह कहना है कि आखिर वो क्या कारण है कि सारी की सारी छापेमारियाँ, सारी जेल सिर्फ़ विपक्षियों को ही हो रही हैं? क्या वजह है? ईडी का डर दिखाकर सिर्फ़ विपक्षी पार्टियाँ ही क्यों तोड़ी जा रही हैं? जो टूटकर भाजपा में जा रहे हैं, वे दूध के धुले रातों रात कैसे हो जा रहे हैं? क्या भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार के दाग मिटाने की विशाल लॉन्ड्री मशीन है? विपक्ष के इस गंभीर सवाल का सत्ता पक्ष के पास अब तक कोई जवाब नहीं है। इसका मतलब है कि दाल में कुछ काला तो ज़रूर है। दो दिनों पहले विपक्ष ने ईडी को राज्यसभा में भाजपा का एक्सटेंडेड डिपार्टमेंट बताया। संसद में इस तरह की टिप्पणी के पोस्टर और तख्तियाँ भी लहराई गईं। स्वयं सरकार ने राज्यसभा में एक सवाल के जवाब में बताया कि ईडी बीते आठ सालों में 888 मुकदमों में चार्जशीट उसने दाखिल किया, लेकिन सिर्फ़ 23 मामलों में उसे अब तक सफलता मिली। यानी कन्विक्शन जो हुआ वो 23 मामलों में अब तक हुआ। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है दोस्तों कि जो ईडी की छापेमारी, सर्च ऑपरेशन और चार्जशीट जो भी आप कह लीजिए, इसमें जितने मामले अब तक आए हैं उसमें कामयाबी का रेट करीब करीब 2.0 फ़ीसदी है। यानी 100 केसेज लिया ईडी ने तो दो दशमलव शून्य ज़ीरो शून्य फोर, यानी दो दशमलव ज़ीरो फोर केवल इतना ही, यानी दो से दो दो के आसपास समझ लीजिए कि केस जो है सॉल्व कर पाए या उनको बता सके कि वाकई वो भ्रष्ट हैं। सरकार के वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी जी ने सदन को बताया जवाब में कि ईडी ने सन 2014 से जून 2022 के बीच कुल 3010 सर्च ऑपरेशन किए, जबकि 2004 से 2014 के यूपीए के 10 साल के राज में ईडी ने महज 113 सर्च ऑपरेशन चलाए थे। इसमें 104 चार्जशीट दाखिल हुई थी 104 104। इस तरह ईडी के सर्च ऑपरेशन में modi राज में, यानी नरेंद्र modi जी की सरकार में 27 गुना बढ़ोतरी हुई है। 2014 से 2022 के बीच ईडी ने 22,330 केसेस फ़ाइल किए। 5,329 मामलों में कारण बताओ नोटिस जारी किया।
तो ये जो आंकड़ा है ये बताता है कि सचमुच मौजूदा सरकार ईडी पर काफी दायित्व सौंपे जा रही है। अब ईडी का चूंकि कन्विक्शन रेट इतना कम है तो ये माना जा सकता है कि ताबड़तोड़ ताबड़तोड़ जो सर्च ऑपरेशन, छापेमारियां, चार्जशीट, एफआईआर, ये सब जो हो रहा है, निश्चित रूप से उसके पीछे कोई ना कोई जल्दबाजी भरा कारण है। विपक्ष कहता है कि ये उसको फंसाने का जल्दबाजी भरा कारण है। अब जैसे उदाहरण के तौर पे दोस्तों, टीआरएस के जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं केटी रामाराव, केटी रामाराव ने सार्वजनिक तौर पे ईडी, प्रवर्तन निदेशालय, सीबीआई और इनकम टैक्स से पूछा कि बीते आठ सालों में इन तीनों एजेंसियों ने भारतीय जनता पार्टी से संबद्ध कितने नेताओं पर छापे मारे या कितनों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल किए। इन एजेंसियों की बात छोड़िए, अपने और अपनी सरकार को निष्पक्ष और पाक साफ बताने के लिए स्वयं भाजपा ने भी इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया, जबकि उसके बड़बोले प्रवक्ता विपक्ष के हर सवाल का जोर शोर से जवाब देते रहते हैं। यही सवाल shiv sena की प्रियंका चतुर्वेदी संसद और संसद के बाहर भी पूछ चुकी हैं, पर कोई जवाब नहीं मिला। तो क्या माना जाए कि श्री राव और श्रीमती चतुर्वेदी की बात में वाकई दम है? अभी आज ही के अखबारों में एक खबर मैंने पढ़ी कि बंगाल में भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता शुभेंदु अधिकारी ने दिल्ली में माननीय गृह मंत्री जी से मिलकर उन्हें tmc, तृणमूल कांग्रेस, जिस पार्टी में वो कुछ ही समय पहले थे, कुछ ही समय पहले थे, दो साल, उसके सौ भ्रष्ट नेताओं, कथित भ्रष्ट नेताओं की, जब तक साबित नहीं हो जाता तभी हम तो कथित ही कहेंगे, तो सौ कथित भ्रष्ट नेताओं की सूची दी है गृह मंत्री जी को, जिनके विरुद्ध तत्काल जांच कराने की उन्होंने माननीय गृह मंत्री से अपील कर दी। जाहिर है ये जांच ईडी, सीबीआई या आईटी ही करेगी। अब देखिए मजेदार बात कि यही शुभेंदु अधिकारी जब tmc में थे, तृणमूल कांग्रेस में, तो उनकी जांच कराने की मांग उनसे पुराने भाजपा वाले किया करते थे, यानी जो असली भाजपा वाले हैं।
ज़्यादा दिन नहीं हुए जब भाजपा और अन्य विपक्षी बंगाल में ममता बनर्जी की सरकार पर निशाना साधने के लिए शारदा नारदा स्कैम का सवाल उठाते थे और तब वो tmc के तीन नेताओं को सामने रखकर उनके खिलाफ जाँच की मांग करते थे। उसमें सबसे प्रमुख जो तीन लोग थे उनके नाम था मुकुल रॉय, शुभेंदु अधिकारी और शोभन चटर्जी। अब ये तीनों भाजपा में गए, बीच में कुछ फेरबदल भी हुआ। भाजपा वालों ने जब ये गए थे तो भरपूर स्वागत किया। शुभेंदु अधिकारी आज विपक्ष के नेता हैं, ममता बनर्जी के खिलाफ उनको चुनाव लड़वाया गया, वो जीत भी गए। सदन में आज वो नेता हैं bjp के। इसी तरह एकनाथ शिंदे साहब, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, shiv sena के विद्रोही गुट के नेता, उनके गुट में अनेक विधायक ऐसे देखे गए, शामिल होते रहे shiv sena से अलग होकर, जो बड़े-बड़े घोटालों और स्कैम के जिन पर आरोप थे। असम के गुवाहाटी में जिस होटल में ये लोग रुके थे उसमें कई ऐसे चेहरे दिखाई पड़े, उनमें कईयों के खिलाफ मामले अभी भी लंबित हैं, पर आज वे सभी भाजपा की लॉन्ड्री में धुलकर पवित्र हो चुके हैं। ऐसा भी, ऐसा shiv sena कह रही है, उद्धव ठाकरे वाली shiv sena. मंत्री बनने की दौड़ में भी शामिल है, ये तो अखबारों में भी आ रहा है, अभी तक कैबिनेट नहीं बनी। कैबिनेट मतलब दो लोग हैं केवल, विस्तार उसका नहीं हुआ। दोस्तों हम आगे बढ़ें इसके पहले एक बात जरूर मैं करना चाहता हूं कि अगर शुभेंदु अधिकारी साहब माननीय गृह मंत्री से मिलकर वो एक डेलीगेशन, वो मान लीजिए वन मैन डेलीगेशन है उनका, वो अगर उनको ये दे रहे हैं सौ लोगों की लिस्ट, तो bjp के अन्य मुख्यमंत्री भी देते होंगे, अन्य विपक्षी दल के नेता भी देते होंगे कि उनकी जो राइवल पार्टीज हैं, प्रतिद्वंदी जो दल हैं, उनके अमुक नेता को फंसाया जाए। तो क्या यह माना जाए कि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं में अपने अपने राज्य के विपक्षी नेताओं या अपने राइवल नेताओं को फंसाने की होड़ सी मची हुई है? सौ लोगों की लिस्ट देने का क्या मतलब है? और अगर एक राज्य से आ रही है तो कैसे कोई माने कि दूसरे राज्य से नहीं आ रही है? तो क्या ये चीज ये माना जाए कि एक भारतीय जनता पार्टी में एक विपक्षियों को, अपने राइवल्स को फंसाने की ऐसा लगता है कि होड़ मची है कि जो ज्यादा से ज्यादा डॉक्यूमेंट लाएगा फंसाने के लिए उसको केंद्र ज्यादा तवज्जो देगा, बड़ा ओहदा देगा। शुभेंदु अधिकारी जी की लिस्ट से ये एक संकेत मिलता है।
दोस्तों, हम ये बात मानते हैं कि देश की राजनीति में आज भारी भ्रष्टाचार है और आज ही नहीं, ये बहुत पहले से है, पर वो ज्यादातर दलों में है और बड़े दलों में तो और भी है, क्योंकि उनको बहुत फंड मिलता है। इलेक्शन बॉन्ड स्वयं एक स्कैम है, इसलिए है कि एक मुश्त एक ही दल को जा रहा है। कोई भी बड़ा पूंजीपति अब किसी विपक्षी दल को बॉन्ड के जरिए चंदा नहीं देना चाहता। क्यों? क्योंकि वह सरकार की नजर में आ जाएगा, फिर उसका क्या हश्र होगा, यह बात किसी से छुपी नहीं। अगर कोई कालाधन किसी गैर सत्ताधारी दल को जाएगा, किसी विपक्षी दल को, तो उसकी तो तुरंत पड़ताल हो जाएगी। तो ये तो है अपनी डेमोक्रेसी का चंदा तंत्र। चुनाव में चंदा का बहुत महत्व है। कोई अपना खेत बेचकर चुनाव नहीं लड़ रहा है आजकल। वो आजादी के बाद का दौर था जब ऐसे नेता थे, खर्चा भी नहीं था, लोग साइकिल पर चुनाव प्रचार करते थे। अब तो हेलीकॉप्टर से नीचे रीजनल नेता भी बात नहीं करते। उसके लिए भी कोई प्रबंध नहीं किया गया है कि चुनाव को सस्ता बनाया जाए, इतना महंगा ना किया जाए। तो अब रही बात सत्ता पक्ष के भ्रष्टाचार की, क्या वाकई भाजपा में सारे के सारे लोग ईमानदार और बिल्कुल धुले हुए साफ साफ सज्जन हैं? फिर भाजपा के प्रवक्ता के, फिर भारतीय जनता पार्टी के जो प्रवक्ता हैं, बड़े नेता हैं, वो टीआरएस के केटी रामाराव के सवाल का जवाब क्यों नहीं देते? ज्यादा नहीं, सिर्फ एक ही उदाहरण देना काफी होगा। क्या लोगों को व्यापम की व्यापकता भूल गई है आज? ताजा मामला तो झारखंड के चार विधायकों की गिरफ्तारी के दौरान मिली मोटी रकम का भी है। ईडी ऐसे मामलों की जांच में क्यों नहीं लगती? अब ईडी आदि के निर्देशित अभियान के राजनीतिक पहलू पर हम आते हैं। क्या भाजपा ईडी के जरिए विपक्ष मुक्त भारत के अपने प्रोजेक्ट को पूरा करने में लगी है? एक सवाल यह भी उठाया जा रहा है और इसके उठाने वाले सिर्फ विपक्षी नहीं हैं, देश विदेश के ऐसे विचारक, ऐसे व्याख्याकार भी हैं जो भारत के बारे में लिखते पढ़ते हैं। अब उदाहरण देखिए नेशनल हेराल्ड के केस का। नेशनल हेराल्ड के केस की शुरुआत करने वाले सुब्रमण्यम स्वामी के तमाम प्रयासों के बावजूद न्यायिक स्तर पर जब कोई मामला नहीं बनता नजर आ रहा था, तो इसी सरकार के दौरान यह केस बंद सा हो गया। पर सरकार ने एक अंतराल के बाद इसे नए सिरे से ईडी के ज़रिए खुलवाया और गंभीर रूप से बीमार 75 साल की सोनिया गांधी को दो दो बार अब तक ईडी के दफ्तर में बुलाकर दिन भर पूछताछ कराई। राहुल गांधी को तो इससे भी लंबे समय तक पूछताछ के लिए ईडी दफ्तर बुलाया गया। इस तरह अगर देश की सबसे बड़ी विपक्षी और सबसे पुरानी पार्टी congress पर दिन रात ईडी का साया मंडरा रहा है तो अपेक्षाकृत छोटी और सिर्फ़ एक राज्य तक सीमित जो shiv sena है, उसको भी ईडी के पलीते से खत्म करने की कोशिश जारी है। बंगाल में tmc, झारखंड में जेएमएम, बिहार में राजद, इन तमाम पार्टियों पर कभी सीबीआई, कभी ईडी, कभी आईटी का साया मंडराता रहता है। यूपी में सपा और बसपा और ओडिशा में बीजेडी, इन जे, ये जैसी पार्टियाँ जो हैं वो थोड़ा सुखी हैं। सुखी इस मामले में है कि उन पर कोई साया फ़िलहाल मंडरा नहीं रहा है। क्षेत्रीय पार्टियों ने इन, खासकर इन पार्टियों ने छापा में छापेमारी और जेल वोल से बचने के लिए पहले ही हमारे ऐसा लगता है मुझे कि सत्ताधारियों के समक्ष राजनीतिक समर्पण कर रखा है। ले देकर तमिलनाडु और केरल के सत्ताधारी दल ही भयाक्रांत होने या ईडी के पलिताग्रस्त होने से या सत्ता पक्ष के समक्ष समर्पण करने से बिल्कुल बचे हुए हैं। ऐसे में भारत की जो बची खुची डेमोक्रेसी है, उस पर दोस्तों मंडराते हुए खतरे को कोई अगर काल्पनिक कहे तो ये सच नहीं है। सचमुच हमारी डेमोक्रेसी पर एक खतरा मंडरा रहा है। पहले कहा गया था congress मुक्त भारत करना है, अब ऐसा लगता है कि ये नारा विपक्ष मुक्त भारत करने जैसा हो गया है। बेहद खतरनाक है। इन्हीं शब्दों के साथ आज नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।